तो चलिए वीडियो के थंबनेल में तो आपने पढ़ लिया कि हम अपना work स्विच कर रहे हैं विंडोज़ से मैकबुक में। अब हम ये क्यों स्विच करें इसके बारे में मैं आपको डिटेल जानकारी दूंगा, लेकिन सबसे पहले हम अनबॉक्स करते हैं हमारा MacBook Pro 2020। जी हाँ दोस्तों, ये है हमारा MacBook Pro 2020। अब ये मुझे कितने में मिला, इसके ऊपर मुझे कितना Discount मिला, इसमें कौन-कौन से वेरिएंट्स आते हैं, इसका स्पेसिफिकेशन क्या है, आपको कौन सा लेना चाहिए और मैंने यही क्यों चूज़ किया, इसके बारे में डिटेल इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले हम इसे अनबॉक्स करते हैं। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं इसका unboxing. Let's unbox. तो unboxing करने के पहले मैं आपको एक खास बताना चाहूँगा इसके पैकेजिंग के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप देखेंगे इसके पैकेजिंग की तरफ तो ये नॉर्मल लैपटॉप की जो पैकेजिंग रहती है वैसे नहीं है। मैकबुक की पैकेजिंग कुछ खास पैकेजिंग रहती है। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि इसे खोलने के लिए आपको चाकू या कैंची की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, जो कि नॉर्मल लैपटॉप आप खरीदते हो दूसरे कंपनी के तो वहाँ पर आपको काटने के लिए चाकू या कैंची की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन इसका जो लॉक रहता है, यहाँ पर एक पुल टैप दिया गया है और इसके आगे जो दिखाई दे रहा है एक टेप है और पेपर टेप को निकालने के लिए यहाँ पे आपको एक पुल टैप मिलता है। जिस पुल टैप को खींचेंगे तो ये पेपर टैप आसानी से निकल जाता है। यहाँ पे कैंची और चाकू की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो आप कभी भी अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से एप्पल का लैपटॉप या डेस्कटॉप खरीदते हैं या AppleIndia साइट से खरीदते हैं तो आपको ये ध्यान में रखना है कि यहाँ पे जो पेपर टेप दिया है वो प्रॉपरली यहाँ पे लगा हुआ है। तो जैसे आपके पास प्रोडक्ट डिलीवर होगा वैसे ही आपको ये चेक करना है कि ये पेपर टेप पूरा प्रॉपरली लगा हुआ है या नहीं है। अगर ये प्रॉपरली लगा हुआ है तो आप समझ जाना है कि आपके प्रोडक्ट के साथ किसी ने कुछ छेड़खानी नहीं की, ये आपके पास प्रॉपरली डिलीवर है, आप निश्चिंत रह सकती है। तो ये तो मैंने बताया इसके पैकेजिंग के बारे में, ये कुछ खास अलग तरीके की पैकेजिंग थी इसकी, इसके बारे में इसलिए मैंने शेयर किया। लेकिन अभी हम इसको अनबॉक्स करते फटाफट ये पुल टैप को खींच के पेपर टैप निकाल के देखते इसके अंदर हमें क्या-क्या मिल रहा है। तो चलिए अब मैं इस पुल टैप को खींच रहा हूँ और इस पेपर टैप को निकाल के हमारे लैपटॉप को कर रहे हैं हम ओपन गाइज। ओ ये, ये हो गया ओपन हमारा मैकबुक। यहाँ पे आप इस बॉक्स के अंदर देख सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें हमें क्या मिल रहा है। तो इस बॉक्स में आप देख सकते हैं एक और बॉक्स है और मैकबुक नाम आपको दिखाई दे रहा है। तो चलिए इस बॉक्स को पहले साइड में कर देता हूं मैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है हमारा MacBook Pro जो कि बॉक्स के अंदर और एक बॉक्स मिल रहा है। अब इस बॉक्स को भी हमें ओपन करना पड़ेगा और इसको फटाफट मैं अनबॉक्स कर लेता हूँ, फिर मैं आपको डायरेक्टली दिखाता हूँ। तो चलिए अंदर जो हमें ये बॉक्स मिला है ये पूरा प्लास्टिक से कवर है और इसे ओपन करने के लिए हमें यहाँ पे भी एक पुल टैप दिया गया है। तो चलिए मैं इस पुल टैप को खींचता हूँ और फटाफट इसे ओपन करता हूँ। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप इसे फटाफट इस तरह से हम इसे अभी खोल देते हैं। हम अभी इंतज़ार नहीं कर सकते इसे खोलने के लिए, तो फटाफट मैं इसे अभी खोल रहा हूँ। और इस बॉक्स के अंदर ये है हमारा MacBook Pro 2020, जैसे कि ये दिख रहा है आपको स्पेस ग्रे कलर में है। और चलिए मैं आपको इसको सीधा करके दिखाता हूँ। ये है यहाँ पे एप्पल का लोगो। अब इस बॉक्स के अंदर इसके सिवा और क्या-क्या मिल रहा है ज़रा मैं आपको दिखाता हूँ। और इस बॉक्स में आपको दिया है ये यूज़र मैनुअल, जिसमें आपको मैं दिखा देता हूँ क्या है। इसमें वारंटी कार्ड मिलेगा, कुछ एप्पल के स्टिकर मिलेंगे, यानी लोगों के स्टिकर मिलेंगे। और साथ में आपको यहाँ पे आगे मैं बता रहा हूँ कि ये मिल रहा है आपको लैपटॉप चार्ज करने के लिए सी टाइप केबल। जी हाँ, लैपटॉप को जो चार्जर कनेक्ट करना है वो सी टाइप चार्जर होता है और उसका चार्जर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है जो कि काफ़ी पावरफुल चार्जर है, वो है 61 वैट का। तो चलिए बॉक्स में क्या-क्या मिलता है वो तो हमने देख लिया, लेकिन अभी मेन प्रोडक्ट जो है हमारा मैकबुक, इसको करते हैं हम यहाँ पे इस तरह से अनरैप। तो चलिए इसके ऊपर का प्लास्टिक मैंने हटा दिया है, इसके ऊपर और एक पैकिंग आता था वो प्लास्टिक का, वो मैंने निकाल दिया है। अब आप देख सकते हैं हमारा ये मैकबुक यहाँ पे है रेडी। तो चलिए मैकबुक की एक और खासियत मैं आपको बताऊंगा इसे ओपन करने के पहले। आप जैसे ही नया मैकबुक खरीदोगे और उसे पहली बार ओपन करोगे तो उसे आपको स्टार्ट करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक बूट होता है, स्टार्ट होता है। मैं आपको दिखाता हूँ, चलिए। तो चलिए आप इसे ओपन करने के लिए मुझे बस यहाँ से मिडल से खींचना है और यहाँ पे आपके सामने ये macbook pro हो रहा है ओपन। अभी मैं इसके ऊपर का जो पेपर है वो हटा रहा हूँ और आपको दिखाई दे रहा है ये मेरा macbook pro हो गया है स्टार्ट। मुझे स्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं है। जब कभी भी आप पहली बार अपना नया मैकबुक ओपन करोगे तो वो डायरेक्टली आपको स्टार्ट मिलेगा, डायरेक्टली वो बूट होते हुए आपको दिखाई देगा। और इसे स्टार्ट करने के बाद आपको थोड़ा सा सेटअप करना पड़ेगा मैक ओएस का। और सेटअप करने के लिए कुछ नहीं, लैंग्वेज वगैरह सेट करना है और बाकी नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे, आपको ऑटोमेटिकली इंस्ट्रक्शन मिलते जाएंगे, वैसे फॉलो करते जाइए और सेटअप फिनिश कर दीजिए, फिर आपका मैकबुक रेडी हो जाएगा आपके लिए। अब आपका सेटअप कंप्लीट होने के बाद आपका मैकबुक कुछ इस तरह से नजर आएगा। तो दोस्तों ये है हमारा macbook pro 2020 13 inch, जिसके पीछे आपको ये चमकता हुआ एप्पल का लोगो दिखाई देगा। ये जो कलर हमने चूज किया है वो है स्पेस ग्रे कलर, जो कि बहुत ही ज़्यादा डिसेंट लगता है। अगर हम पोर्ट्स की बात करें तो इस वेरिएंट में आपको देखने मिलेंगे two USB C type Thunderbolt 3 ports, जो कि लेफ्ट साइड में है, और राइट साइड में आपको देखने मिलेगा 3.5 mm का ऑडियो जैक। तो अभी आपको मैंने दिखाया कि यहाँ पे USB C type दो ही पोर्ट्स है, लेकिन अभी आप सोच रहे होंगे कि यार इसमें तो मेमोरी कार्ड इंसर्ट करने के लिए भी स्लॉट नहीं है, और अगर हमारा वाईफाई नहीं चल रहा है उस वक्त हम अगर लैन केबल से इंटरनेट कनेक्ट करना चाहते हैं तो कैसे करें, साथ ही में हम इसमें USB माउस लगाना चाहते हैं या पेन ड्राइव लगाना चाहते हैं तो हम कैसे करें। तो इसका सोल्यूशन हमने ढूंढ लिया है और हमने खरीद लिया है ये एक डिवाइस जो कि सी टाइप से USB या फिर मेमोरी कार्ड या फिर लैन केबल लगाने के लिए आपको ऑप्शंस अवेलेबल करके देता है। तो ये प्रोडक्ट है Belkin का, जो अमेजोन पे आपको मिलेगा या फ्लिपकार्ट पे मिलेगा, जिसके लिंक हमने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिए। ये थोड़ा सा कॉस्टली है लेकिन ये काफ़ी यूजफुल और क्वालिटी प्रोडक्ट है दोस्तों। तो अगर आपको ज़रूरी इन चीज़ों की तो आप ज़रूर चेकआउट कीजिए।
अब हम बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। इस वेरिएंट में आपको जो डिस्प्ले मिलता है वो बहुत ही ज़बरदस्त मिलता है, जो कि 13.3 इंचेस आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले होता है। और इसकी कलर एक्यूरेसी मुझे बहुत ही बढ़िया लगी दोस्तों। और ये इसका प्लस पॉइंट है जो हमें वीडियो एडिटिंग के लिए बहुत ही यूजफुल होता है। और मैंने तो वीडियो एडिटिंग के लिए स्पेशली इसे खरीदा है दोस्तों। इस मैकबुक में हमें देखने मिलता है मैजिक कीबोर्ड, जिसका 1 एम mm का की ट्रैवल है दोस्तों। कीबोर्ड यूज करने में बहुत ही कंफर्टेबल लगता है। ये कीबोर्ड बैक लाइटिंग के साथ आता है। अगर आप रात में ज़्यादा काम करते हैं तो ये फीचर्स आपको बहुत ही काम आने वाला है। और अब आते हैं macbook pro के सबसे कूल फीचर की ओर, जो हमें पर्सनली बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है, वो है इसका टच बार। इस टच बार को दोस्तों आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और इसकी खास बात यह है कि आप जो भी ऐप ओपन करते हैं उस ऐप के हिसाब से ये टच बार चेंज हो जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पे यूट्यूब पे कोई वीडियो देख रहा हूँ तो इसका आवाज़ मुझे डायरेक्टली म्यूट करना है तो मैं कर सकता हूँ, आवाज़ कम ज़्यादा करना है तो भी मैं कर सकता हूँ, या वीडियो को पॉज करना है या फास्ट प्ले करना है तो भी मैं यहाँ से ही कर सकता हूँ। तो ये टच बार बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर है मैकबुक का। तो अब बढ़ते हैं इसके स्पीकर की ओर। कीबोर्ड के दोनों साइड पर आपको नजर आएंगे ड्यूअल स्पीकर्स, जो कि डॉल्बी एटमॉस का सराउंड साउंड सपोर्ट करते हैं। और दोस्तों ये one of the best speaker है जो मैंने अब तक जितने भी लैपटॉप यूज किए उनमें से। ये स्पीकर बहुत ही ज़्यादा लाउड और शार्प है। चलिए मैं आपको थोड़ा सा डेमो दिखाता हूँ। तो कैसा लगा आपको ये आवाज़, मुझे कमेंट सेक्शन में लिख देना। टच बार के राइट साइड में आपको मिलता है फिजिकल टच आईडी सेंसर, जो कि बहुत ही फास्ट है। अब मैं इसके टच पैड की बात करूं तो बाकी लैपटॉप के कंपेयर में इसका टच पैड बहुत ही बड़ा है दोस्तों। और ये फोर्स टच पैड है। इसके बारे में मैंने बहुत सुना है कि ये one of the best touch pad है, लेकिन जब तक मैं यूज़ नहीं करूंगा तब तक मैं इसका रिव्यू कैसे बताऊं। जब मैं यूज़ करूंगा तो इसके बारे में ज़रूर आपको बताऊंगा। तो आइए दोस्तों अब मैं मेरे स्क्रीन पर लेके चलता हूं और इसका कॉन्फ़िगरेशन आपको दिखाता हूं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये है operating system Mac OS Catalina, ये है MacBook Pro 13 inch 2020 2 Thunderbolt 3 ports। इसका प्रोसेसर है 1.4 gigahertz quad core Intel core i5 और इसमें मेमोरी यानी कि रैम है आठ जीबी और इसमें इंटेल का इनबिल्ट ग्राफिक है जो कि है इंटेल आयरिस प्लस ग्राफिक 645, वो है लगभग डेढ़ जीबी का। तो ये है मेरे macbook pro 2020 का कॉन्फ़िगरेशन दोस्तों। तो अब बढ़ते हैं आपके दिमाग के असली सवाल की ओर, क्योंकि आपके दिमाग में ये सवाल तो स्टार्टिंग से घूमता आ रहा होगा कि इसकी आखिर प्राइस क्या है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं AppleIndia के ऑनलाइन स्टोर पर, जहां से मैंने इसे परचेस किया है। तो इसकी प्राइस है one lakh twenty two thousand nine ninety, लगभग वन लाख ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। और हमने एच डी एफ सी के क्रेडिट कार्ड पे इसे परचेस किया तो हमें मिला लगभग वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड में, मतलब सात हज़ार लगभग हमें Discount इस पे मिला है।
और इस macbook pro को हमने अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे भी सर्च किया था, लेकिन वहाँ पे इसके पुराने वर्जन अवेलेबल है, macbook pro 2020 अवेलेबल नहीं, इसलिए हमने AppleIndia साइट से इसे परचेस कर लिया। लेकिन शायद अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे अभी आप सर्च करते हो तो आपको मिल सकता है, और अगर अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे ये आता है तो उसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में आपके लिए दे देंगे, शायद उसके ऊपर आपको कुछ और खास भी ऑफर मिल सकते हैं। और Apple India Online Store की एक खास बात मैं आपको बताऊं कि अगर आप एक स्टूडेंट हो, आपके पास कॉलेज का आईडी है और साथ में कॉलेज का ईमेल आईडी भी है, तो आपको उनके वेबसाइट पे कुछ स्टूडेंट Discount मिलने वाला है, और वो आप जाकर AppleIndia साइट पे रजिस्टर करने के बाद आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली आपको कितना Discount मिलने वाला है। तो अगर आप स्टूडेंट हो तो जाकर ज़रूर चेक कीजिए, लेकिन आपके पास आपका कॉलेज का आईडी और कॉलेज का रजिस्टर ईमेल आईडी भी होना चाहिए। तो आइए देखते हैं हमने जो macbook pro खरीदा है उसमें और कौन कौन से मॉडल है, जो कि मैं आपको वेबसाइट पर दिखा रहा हूँ। यहाँ पे हमने जो खरीदा वो है two fifty six G B storage वाला, जिसके प्राइस आपको नीचे दिखाई दे रही है लगभग वन लाख ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। और इसी में और एक वेरिएंट उन्होंने दिया है, लेकिन उसकी स्टोरेज कैपेसिटी है फाइव ट्वेल्व जी बी, लेकिन बाकी सारा कॉन्फ़िगरेशन एज इट इज़ है, जिसकी प्राइस लगभग वन लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड, यानी कि ट्वेंटी थाउजेंड एक्स्ट्रा अमाउंट ये चार्ज कर रहे हैं बस स्टोरेज के लिए। मतलब ढाई सौ, लगभग ढाई सौ जी बी स्टोरेज वो आपको बीस हज़ार में दे रहे हैं। तो मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा कि भाई यहाँ से स्टोरेज बढ़ाने से अच्छा आप एक्सटर्नल एस एस डी भी ले सकते हैं, जो कि आपको कम रेट में उससे ज़्यादा स्टोरेज भी मिल सकता है। इसके अलावा एक और नेक्स्ट वेरिएंट है जो है सेम स्टोरेज का, लेकिन इसमें सीपीयू कॉन्फ़िगरेशन अपग्रेड किया गया है, जहाँ पे आपको दिखाई देगा 2.0 गीगाहर्ट्ज़ का क्वाड कोर प्रोसेसर और वो रहेगा सिक्सटीन जी बी मेमोरी के साथ, लेकिन इसकी प्राइस आपको पे करनी पड़ेगी लगभग वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। और अगर आप इसके 16 इंच वाले वेरिएंट की तरफ जाते हैं तो इसमें आपको बहुत अच्छा खासा कॉन्फ़िगरेशन मिलने वाला है, लेकिन इसका बजट भी बहुत ज़्यादा है दोस्तों, लगभग 2 लाख रुपए आपको पे करने पड़ते हैं इस वाले मॉडल के लिए, जिसमें आपको रैम भी सुपर फास्ट मिलेगी, ग्राफिक्स भी मिलेगा, प्रोसेसर भी अच्छा मिलेगा, लेकिन ये बहुत ही कॉस्टली, तो इसलिए मैं इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। लेकिन आप इसे वेबसाइट पे जाकर चेकआउट कर सकते हैं और देख सकते हैं आपके लिए बेस्ट कौन सा है। आपको उस प्राइस में ध्यान रख के ही आप ये चेक करोगे। तो अभी तो आप समझ गए होंगे कि हमने कौन सा वेरिएंट खरीदा और ये वेरिएंट हमने क्यों खरीदा। जी हाँ दोस्तों, हमने लैपटॉप लिया है हमारे चैनल्स के वीडियोस को एडिट करने के लिए। तो हमने खाली सुना था कि ये लैपटॉप अच्छा परफॉर्मेंस करता है वीडियो एडिटिंग में, लेकिन अब अब हम यूज़ करेंगे तो हमें पता चलेगा, और जैसे यूज़ करते जाएंगे आपको इसके बारे में ज़रूर बताएंगे दोस्तों। और साथ ही में हम मैकबुक कैसे ऑपरेट करना है, यानी कि आपके लिए मैक ओएस नया है, बिल्कुल ही आप नहीं जानते कि इसे कैसे ऑपरेट करना है, तो उसके ऊपर भी हम वीडियो बनाएंगे, क्योंकि ये विंडो से थोड़ा सा उल्टा है। अब आपको पता चलेगा हमारे वीडियोस में क्या-क्या चीज़ें इसमें अलग है, सेटिंग्स कैसे रहती है macbook pro की, सारी चीज़ें हम explain करेंगे आगे आने वाले वीडियोस में। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकॉन पे भी क्लिक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए, ये थी हमारी macbook pro 2020 के unboxing और थोड़ी सी जानकारी। कैसे लगी आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, हम आपके कमेंट का इंतजार कर रहे हैं। और साथ ही में लाइक और शेयर जरूर कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल भी रखिए और सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.